Hello, दोस्तो, Welcome Back to Parenting Care. दोस्तो, जब पहली बार कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है, मा बनने वाली होती है, तो वो अपने आने वाले छोटे से मह्मान को ले कर बहुती खुश होती है. उससे ये जानने की काफी एकसाइटमेंट होती है, कि उसके गर्ण में पल रहा बच्चा प्यारी सी बेटी है या प्यारा सा बेटा है पहले के समय में जब लेडीज प्रेगनेंट होती थी तो उन्हें किसी हॉस्पिटल में जानने की नीट नहीं होती थी घर पर ही वो दाई के हेल्प से बच्चे को जनम दे देती थी प्यारी सी बेटी या बेटा है दोस्तों आज कि वीडियो में हम उनी सिंटंस और इक्स्पिडियेंस के बारे में जानेंगे मैं इन सिंटंस और इक्स्पिडियेंस के त्रूप प्रेगनन लेडी काफी हदoles तक इस बात का नुमान लगा सकती है कि उनका आने वाला बच्चा, आने वाला महमान एक प्यारी सी बेटी है या बेटा है सो आईए मा के इस excitement को जानने के लिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते है जब कोई लेडी प्रेगनेंट होती है तो उनके बॉडी में कई तरह के हार्मोनल चेंज़ेस होते है जैसे प्रेगनेल लेडी के ब्रेश साइज में चेंज होना, यूरीन के कलर का चेंज होना, टमी बाहर आना, वेट बढ़ना, किसी पर्टिकुलर फूट को खाने का मन करना, वार्निंग सिखनेस होना, ये सारे हार्मोनल चेंज़ेस होते है अगर हम पहले सिंटम की बात करें, तो वो ये है कि अपने ब्रेश साइज को देखकर अनुमाल लगाना प्रेगनल लेडी अपने ब्रेश के साइज को देखकर इस बात का अनुमाल लगा सकती है कि उसका आनने वाला बच्चा एक प्यारी सी बेटी है या बेटा अगर pregnant lady का right breast left breast से बड़ा होता है तो काफी हद तक इसका मतलब ये होता है कि आनने वाला महमान बेटा है घर के बड़ी माय दाई जो बच्चे को जनम देने में हैल्प करती थी वो pregnant lady की tummy को देखकर ही गर में पल्लाय बच्चे की बारे में अनुमाल लगा लेती है उनके according अगर pregnant lady का tummy गोल है नीची की करब भारी है जुका हुआ है तो आने वाला बच्चा बेटा होता है और अगर tummy का shape oval है तो आने वाला बच्चा प्यारी सी बेटी होती है सो एक pregnant lady अपने body के इन दो हार्मोलन changes के basis पर अपने girl में पल रहे प्यारे से बच्चे के बारे में अनुमान लगा सकती है अपने excitement को दूर कर सकती है pregnancy के time अपना take care कैसे करें इसे जानने के लिए उपर दिये गया eye icon पे क्लिक करें होप सो दोस्तों आप सबको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो जली से लाइक बटन पे क्लिक कीजिए और इसे अपने दोस्तों के शाथ शेयर भी कीजिए इस वीडियो से लेटेड कोई क्यारी हो तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं पेरंटी केर पे अगर आपने नया विजिट किया तो इसे सब्सक्राइब भी कीजिए जिससे आगे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए मेरे साथ अब तक बने रहने के लिए आप बहुत-बहुत धन्यवाद थांकियू सो मच बाबाए